Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ Sambhar की recipe. एकदम इजी वे में और एक ही बर्तन में हम Sambhar बनाकर तैयार करेंगे। जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगा और एकदम हेल्दी ये recipe होती है क्योंकि हम इसमें ढेर सारी सब्जियों का भी यूज़ कर सकते हैं। recipe को जानने के लिए प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहें और फ्रेंड्स, आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो को देखने में आपको आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe बनाना। Sambhar बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ी सी ज़्यादा तुहर दाल को 20 मिनट पहले भिगोकर रख दिया था। Sambhar बनाने के लिए हमें तुहर दाल यानी अरहर दाल चाहिए होती है। अगर आप तुहर दाल खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप अपनी मनपसंद कोई भी दाल यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है प्रेशर कुकर, इसमें डालेंगे एक tablespoon Oil. Oil गर्म हो जाने के बाद आधा चम्मच काली सरसों के दाने डालेंगे और साथ में ही डालेंगे खूब सारे करी पत्ते। करी पत्ते से बेहद ही बढ़िया फ्लेवर हमारे Sambhar में आता है, इसलिए ज़रूर से ऐड करें इसमें करी पत्ते। दोनों चीज़ों के 10 से 12 सेकंड तक पकाने के बाद इसमें डालेंगे प्याज। मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके लिया है। लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर प्याज को दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। दो से तीन मिनट तक प्याज को पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारी वेजिटेबल्स। वेजिटेबल्स में मैंने लिया है lauki, कद्दू, बैंगन और एक टमाटर। आप अपनी मनपसंद कोई भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं, जैसे कि फ्रेंच बीन डाल सकते हैं या फिर ड्रम स्टिक्स डाल सकते हैं, गोभी डाल सकते हैं। जो भी सब्जियां आप खाना पसंद करें वो इसमें ऐड कर लें। अब दो से तीन मिनट तक सभी सब्जियों को इसी तरह से चलाते हुए पका लेंगे। दो से तीन मिनट तक सब्जियों को पकाने के बाद डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। बस अभी हम सिर्फ इसमें हल्दी पाउडर और नमक ही डालेंगे, बाकी जो भी मसाले डालने हैं वो हम बाद में ऐड करेंगे। मिक्स कर देंगे दोनों मसालों को। अब हम इसमें डालेंगे भीगी हुई तुहर दाल। जो दाल हमने भिगो कर रखी हुई थी, मैंने उससे सारा पानी निकाल दिया है। अब इस दाल को डालेंगे कुकर में। तीन कप पानी डालेंगे। आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने दाल ली थी तो उसके लिए हम तीन कप पानी डालेंगे। पानी हमने पहले ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो सीटी के साथ पानी बाहर आएगा। अगर Sambhar ठीक हुआ तो हम इसमें बाद में पानी ऐड कर लेंगे। अब मीडियम फ्लेम पर चार सीटी आने तक हमने Sambhar को पकाना है। जब तक Sambhar में सीटी लगती है तब तक हम इमली भिगोकर रख देते हैं, क्योंकि Sambhar में इमली मस्ट है। बिना इमली के Sambhar में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा। तो ये देखिए, दो टुकड़े मैंने इमली के लिए लिए हैं। मैं गर्म पानी से इसको भिगोऊंगी ताकि ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। इधर हमारे कुकर में चार सीटी लग चुकी हैं। अब हम ढक्कन खोल कर देख लेते हैं। तो ये देखिए, सब्जियां हमारी सारी पक चुकी हैं, दाल भी अच्छे से गल चुकी है, सॉफ्ट हो चुकी है। अब थोड़ा सा चलाकर सब्जियों को मैश कर लेते हैं, क्योंकि Sambhar में सब्जियां इस तरह से मोटे टुकड़ों में नहीं दिखनी चाहिए।
अब Sambhar हमारा थोड़ा सा थिक हो गया है, इसलिए एक से डेढ़ कप मैंने इसमें डाला है गर्म पानी। अब दो छोटे चम्मच डालेंगे Sambhar masala और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर गुड़ को ग्रेट करके लिया है। साथ में ही डालेंगे इमली वाला पानी। इमली के सॉफ्ट हो जाने के बाद मैंने उसको मैश कर लिया था। अब छान कर इसको डालेंगे Sambhar में। गैस ऑन कर लेंगे और तीन से चार मिनट तक Sambhar को और उबाल लेते हैं। साथ ही हम Sambhar के लिए तड़का भी तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन लिया है, इसमें डालेंगे एक tablespoon Oil. Oil गर्म हो जाने के बाद तीन से चार सूखी लाल मिर्च डालेंगे और थोड़े से डालेंगे करी पत्ते। आधा चम्मच डालेंगे देगी लाल मिर्च पाउडर। तो बस तड़का बनकर तैयार हो गया है। अब इसको डाल देते हैं Sambhar में और तड़का डालते ही हम दो से तीन मिनट के लिए कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे ताकि तड़के का बढ़िया सा फ्लेवर Sambhar में आ जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, Sambhar बनकर तैयार हो गया है। रेस्टोरेंट से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी Sambhar हमारा बनकर तैयार हुआ है। डोसा और इडली के साथ तो ये परफेक्ट जाता ही है। आप इसको चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। चावल के साथ भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो मैं इसको चावल के साथ ही सर्व करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। फिर मिलेंगे एक और नई recipe के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।